नमस्कार आप दिख रहे हैं MP News और आज मैं आपको एक ऐसी जानकारी से रूबरू कराना चाती हूँ जो के हमारे डे टुटे लाइफ से बिलॉंग करती है जैसे कि अगर हम यह चीज अपने पास न रखे तो कम्मिनिकेशन नहीं होगा जी हाँ यह हैं मुबाइल फोन्स अगर मुबाइल फोन्स हमारे जीवन में ना हो तो हमारा जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है क्योंकि मुबाइल फोन्स से हम कम्मिनिकेशन करते हैं मुबाइल फोन्स में हमारे सारी डॉक्यूमेंट्स होते हैं कभी-कभी तो हम मुबाइल फो regulatory authority of India ट्राइय ने mobile number portability की सुइधा introduce की है जो की जिसे कहा जाता है Sim Portability हम अप normal language में कहते हैं Sim Portability तो mobile number portability जिसमें जिसमें कि अगर आप existence sim company की services से खुष नहीं है तो आप अपना number बदले बिना उसे दूसरी sim company का ले सकते हैं उसे दूसरी sim company में port कर सकते हैं इसलिए try ने mobile number portability की सुईधा introduce की mobile number portability जो है वो हर महिने 60 लाख में होती है इसलिए try कुछ ना कुछ excuses देखे कुछ ना कुछ कारण देखे इसे खारिच कर दे रहा था इसलिए try जो है अब उसे लोगों की सुईधा वो लोगों को सुईधा नहीं दे पा रहा था इसलिए try ने अब नया regulation बहुत जल्द लेके आने वाला है जो कि है आप अपनी mobile sim की portability है वो सिर्फ और सिर्फ 24 घंटे में ले सकते हैं अभी जो regulations try की द्वारा दिये गया है उसमें यह है कि जो mobile sim की portability आप करते हैं उसमें आपको 7 दिन लगते हैं 7 days एक हफता लगता है और उस एक हफते में आपका जीवन यहां का वहां हो जाएगा क्योंकि आपका mobile ही नहीं चलेगा इसे लिए टेलीफोन रेगिलेटरी अथोरिटी ऑफ एंडिया ने इसे 24 घंटे में करने की करने का एक नया regulation यह लागो करने वाले हैं बहुत जल्द इससे पहले 31st January 2018 को ट्राइन इन इसकी घटे काम कर दी थी जो की अगर हम साथ दिन में mobile sim portability अगर हम करवा रहे हैं तो हमें 19 रुपे देने पड़ते थे पर अब 31st January 2018 से हमको 4 रुपे ही देने पड़ते हैं mobile sim portability के और अब जब नया regulation आएगा तो चाहे कुछ और नया लिखे आएगा इसी लिए इसके साथ ही मैं आपके साथ बनी रहूंगी कुछ न कुछ खास reports लिए cameraman अरुन यादव के साथ प्राजकता अंक्लिकर MP News इंद और